तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं यहाँ पर आज का एनालिसिस की हमारा कल के दिन की स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, हम nifty 50 Nifty bank में कैसे ट्रेड करेंगे और एक stock जो हमारे रेडार पे रहेगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें डिस्कशन करेंगे। उससे पहले यहाँ पे आज का दिन डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ पर अगर आज का दिन देखेंगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मैंने मेरा यहाँ पे जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर मैंने डाल दिया है, तो ऑलमोस्ट कितना 16,000 पे ख़त्म हुआ। अब बोलोगे सर कोई एसएल तो दिखाता नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे द पावर ऑफ ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमने क्या लिखा, एक एसएल यहाँ पर डन हुआ। तो ले सर एक एसएल पे आया होगा तो लॉस आया होगा तो कोई बताता नहीं है, नहीं ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखो ट्रांसपेरेंसी किस हिसाब से रहती है कि यहाँ पे यहाँ पे था फिबोनाची के हिसाब से मेरा यहाँ पे एक पर्टिकुलरली लॉस हुआ, वो मैंने यहाँ पे शो किया। एंड उसके बाद जैसे ही तुरंत टेबल टर्न हुई वहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कैसे यहाँ पे फिर उसके बाद जब रिकवरी की तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सिक्स थाउजेंड का लॉस था एंड then हमने वहाँ पे नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट एंड समथिंग दूसरे पोर्टफोलियो में भी वही चीज़ में एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे अर्न किया एंड इन दी एंड हमने यहाँ पे डिसेंट क्लोजिंग आज की दी। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पे मिलती है, सिर्फ और सिर्फ आपको Equity King पे मिलती है। तो make sure follow the original trader यहाँ पे। सो मेरे साथ जुड़ने के लिए Telegram का जो लिंक है वो कमेंट पे भी है एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। तो अब यहाँ की स्ट्रेटेजी यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले कि एमपीसी की बैठक आ चुकी, एमपीसी नहीं सॉरी एफओएमसी की बैठक आ चुकी है। एफओएमसी क्या होता है, फेड मीट। उन्होंने क्या है जो ब्याज दरें हैं वो बढ़ाई नहीं है। तो market ने यहाँ पे आज क्या किया, एक परफेक्टली यहाँ पर टेस्ट किया। अगर कल का एनालिसिस भी देखा होगा तो यही था कि 42,800 यहाँ पर टूटना नहीं चाहिए। 42,800 टूटेगा तो 42,600 आएगा, लेकिन market क्या है, गैप अप खुला, ऊपर आया, आज टेस्ट दिया और एक मस्त बेस बना के ऊपर जा रहा है। तो अब हमारी कल की स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, market ने फॉल कहां से दिया, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात होता है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो अगर market का फॉल देखोगे तो दिस पर्टिकुलर लाइन से मतलब 43,100 से market के पास फॉल है और market के पास जंप कहां से है, 42,900 से। तो इसी बेसिस पे हमारी स्ट्रेटेजी रहेगी कि अगर कल market गैप अप खुलता है, अगर गैप अप खुलता है तो इससे याद आया कि बीटीएसटी जो आप लोगों को डेली टाइम पे मिल जाता है, अगर आज का बीटीएसटी देखोगे तो हमारा व्यू क्या था, पॉजिटिव था, राइट। और जो पॉजिटिव व्यू था जिसके, जिसके बेसिस पे हम लोगों ने यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लास्ट लास्ट में हमने 100 पॉइंट्स यहाँ पे कैप्चर किए और लास्ट में काफ़ी लोगों ने पोल पे यहाँ पे क्या कहा कि recovered all my losses for the day, right. तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है Equity King पे। तो डेली बीटीएसटी के लिए वीडियो पे लेट्स टारगेट यहाँ पे कितना टारगेट ले लें आज का, हम लोग नियर बाय 88,000 सब्सक्राइबर हम लोग अचीव करने वाले हैं, सिर्फ 202 सब्सक्राइबर। तो let's target 42 subscriber from this video, right. तो मेक श्योर कि do like share and subscribe guys. जल्दी जल्दी लेट्स टारगेट 90,000, पहले 88,000 अचीव कर लेते हैं। तो अब इसी बेसिस पे हमारा रहेगा। अगर लेट्स सपोज कल market गैप अप खुलता है तो 43,100 200 के आसपास कहीं यहीं पे खुलता है, तो हम लोग स्टार्टिंग में बाय नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे काफ़ी लोग होल्ड करके गएंगे। तो वो लोग जैसे ही यहाँ पे बुक करेंगे तो market अगर 43,100 के पास आता है तो यहाँ पे कुछ ऐसी काइंड ऑफ पॉजिटिव कैंडल, मतलब ये जो देख रहे हो ये एक बेस बनाता है, एक बेस यहाँ से जो बनाएगा फिर हम लोग इसको 43,400 तक हम लोग यहाँ पे टारगेट प्लान कर सकते हैं। और जिस हिसाब से अगर रेट हाइक नहीं हुए तो एक शॉर्ट कवरिंग भी देखने मिल सकती है।
सेकंड, अगर market फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद 43,100 क्रॉस किया तो पॉजिटिव है, 42,900 के पास आके बेस बना दे तो बाय है, लेकिन अगर इसके नीचे ब्रेक करता है तो हम लोग वहाँ पे एग्जिट करते हुए दिख सकते हैं। लेकिन अगर गैप डाउन हो जाता है, यहाँ पे एकदम गैप डाउन हो जाता है, बुरी तरह गैप डाउन हो जाता है, तो अगर let suppose market gap down होता है तो हम लोग वेट करेंगे। किस चीज़ का वेट करेंगे? 42,800 का, क्योंकि यहाँ पे बेस अच्छा है। हम लोगों का सेलिंग का जो व्यू कब आएगा, मेरा जो पर्टिकुलर एनालिसिस है ये, तो मेरा सेलिंग व्यू आएगा जब 42,800 यहाँ पे ब्रेक करेगा, उसको रिटेस्ट करेगा, फिर ही यहाँ पे नीचे तक 42,600 एंड देन 42,400 नीचे का टारगेट प्लान रहेगा। मैं एक बार समअप दे देता हूँ यहाँ पे, अगर market गैप अप खुलता है तो 43,100 200 एक बार हमारा रिटेस्ट करके बाय होगा। अगर गैप डाउन खुलता है तो 42,800 तक बाय ऑन डिप्स हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे बेस बहुत अच्छा है। 42,800 ब्रेक होगा तो ही मेरा सेलिंग व्यू रहेगा। और अगर फ्लैट खुलता है तो हम देखेंगे कि ऊपर की तरफ आता है कि नीचे की तरफ आता है, उस हिसाब से मैं आप लोगों को Telegram पे मैं आप लोगों को गाइडेंस दे दूंगा। वो जो आपको कहाँ मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ Telegram पे, तो उसका लिंक कहाँ पर है, कमेंट बॉक्स में, ठीक है, मिल देख, देख लेना वहाँ पे। अब बात कर लेते हैं NIFTY50 की। NIFTY50 में भी यहाँ पे एक अच्छा है कि एक ऊपर से यहाँ पे गैप, यहाँ पे क्या खुला, एक गैप अप खुला, लेकिन market ने क्या है यहाँ पे टेस्ट दिया एंड उसके बाद एक प्राइस एक्शन के साथ ऊपर जा रहा है। तो प्राइस एक्शन तो करंटली अभी यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा है, तो हम लोग यहाँ पे क्या है बाय ऑन डिप्स का मेरा जो व्यू रहेगा, अंटिल बाय ऑन डिप्स कब तक रहेगा, जब तक market में 18,980 यहाँ पे मेंटेन है, जब तक ये पर्टिकुलर लेवल है तब तक बाय ऑन डिप्स है। इसके नीचे आ जाता है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ये जितनी भी पॉजिटिव चीज़ें थी market ने उसको भी नेग्लेक्ट कर दिया और अब market क्या है, नेगेटिव हो गया है, तो जिसकी वजह से व्यू क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। कब? जब 18,980 ब्रेक होता है, तब तक यहाँ पे बाय ऑन डिप्स रहेगा। गैप अप खुलता है तो 19,200 एक रेजिस्टेंस है, 19,200 एक बार टूटता है तो एक फास्ट शॉर्ट कवरिंग हमें देखने मिल सकती है, 19,500 तक हमें रिसेंट टाइम में देखने मिल सकती है। लेकिन कब? जब 19,200। अगर कल market फ्लैट खुलता है तो हम देखेंगे कि किस तरफ है, अगर नीचे की तरफ मिलता है तो एक अपॉर्चुनिटी हमें बहुत अच्छी मिल जाएगी, नहीं तो अगर ऊपर की तरफ निकलता है तो जैसे ही ब्रेक करेगा रीटेस्टिंग में हम लोग वहां पर एंट्री ले लेंगे। बहुत ही सिंपल स्ट्रेटेजी के साथ हम लोग यहाँ पे जाएंगे। इसी के साथ रिलायंस में तीन दिन से रेडार पे रख रहा हूँ, तो अगर NIFTY50 अगर शॉर्ट कवरिंग देगा तो रिलायंस भी बहुत हैवी वेटेज है। तो यहाँ पे इसका अगर ध्यान से देखोगे चैनल ब्रेक आउट होने के यहाँ पे तैयारी पे जैसे ही नीचे की तरफ आया, अब ये दोबारा से है, तो यहाँ पे अगर जैसे 2320 के ऊपर यहाँ पर अगर निकलता है तो इसमें भी एक फास्ट शॉर्ट कवरिंग देखने मिल सकती है अराउंड 2% की। तो इसको आप अपने रेडार पर रखिए, एक एनालिसिस आप अपना सेल्फ करिएगा, ये सारे एनालिसिस मेरे हैं, तो आप अपना एनालिसिस सेल्फ करेंगे तो काफ़ी अच्छे से अपने लाइफ में ग्रो करेंगे। तो ये था आज का स्ट्रेट, आज का एनालिसिस और स्ट्रैटेजी हमारी कल के लिए तैयार हो चुकी है। तो डेली बीटीएसटी के लिए पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड लेट्स टारगेट फटाफट 202 सब्सक्राइबर दिस वीकेंड ओनली। यहाँ पे let's target, let's become 88,000 Equity King family. And ये था एनालिसिस। बाकी इन दी एंड मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, आपका दिन आज का कैसा गया मुझे नीचे कमेंट पे बता देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट एनालिसिस में। Thank you.